Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर राजधानी रांची के गली मोहल्लों में चुनाव को लेकर उत्साह नजर आ रहा है। वो उत्साह जिसके बारे में कहा जाता है कि लोकतंत्र की जवानी का नाम चुनाव है, और जब चुनाव आता है तो लोगों को उम्मीद जगती है कि अब उनका भी विकास होगा, गली मोहल्लों का विकास होगा। हम इस समय राजधानी रांची के न्यू गार्डन सिरमटोली में हैं, जहां माना जाता है कि आमतौर पर ट्राइबल जनमानस यानी उनका दिल दिमाग बसता है। और हम सीधे जानेंगे यहाँ पर जो लोग हैं कि उनकी सोच में क्या है, वो क्या सोचते हैं विकास को लेकर, सरकार को लेकर, मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर। बोले कि आप लोग यहाँ रहती हैं, पांच साल सरकार चली, क्या सोचती हैं?
हम लोग को तो विकास वैसे कुछ ज़्यादा दिखाई नहीं दिया। अभी चुनाव आया है तो एक हज़ार रुपया दे के लोगों को प्रलोभन दे रहा है। अभी उस बीजेपी का सरकार इक्कीस सौ करके देने का, जीतने के बाद इक्कीस सौ देने का वादा किया, तो अभी फिर यहाँ हम लोग के झारखंड के सरकार हेमंत सोरेन जी ने पच्चीस सौ रुपया करके बढ़ा दिए हैं। अब देखिए आगे क्या होता है।
यानी मुकाबला भी ग्यारह सौ, इक्कीस सौ, पच्चीस सौ में देख रही हैं।
जी, वो तो सब जब तब होता है जब चुनाव आने वाला होता है, उससे पहले तो चुनाव जीत जाने के बाद तो लोग सो जाते हैं।
आपका नाम क्या हुआ दीदी?
मेरा नाम सुशीला कच्छप।
अच्छा, ये बोल रहे हैं कि गली मोहल्लों की बात करते हैं, समस्या की बात करें, पांच साल में समस्या कितनी पूरी हुई? हम्म,
अब हम
हाँ, इधर इधर इधर।
गली मोहल्ला में विकास नहीं हुआ है।
ए मोली
विकास तो बस ऑन रोड में हुआ है और गली मोहल्ला में तो हुआ नहीं है।
ले जाना।
गली गली में देखिए गरीब लोग हैं जिसको निकलने में बरसात के दिन में ज्यादा तकलीफ होता है, ना नाली की सुविधा है, ना रोड की सुविधा है, ना लाइट की सुविधा है।
हाँ,
इसको हम लोग हेमंत सरकार अगर बनते हैं तो उसे यही कहना चाहेंगे कि गली मोहल्ला में भी ध्यान दिया करें।
मुख्यमंत्री का चेहरा कौन सा होना चाहिए बताइए? मुख्यमंत्री का हाँ, हेमंत सोरेन।
हेमंत सोरेन का, हेमंत सोरेन का। अब हाँ,
आप क्या कहेंगे?
वो जमीनी आदमी है ना, जमीन
जमीनी है लेकिन जमीनी काम करे तब ना, हम लोग का गली मोहल्ला को तो छोड़ देते
करेंगे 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 करेंगे
देखिए कि बातों में ट्विस्ट है।
छोड़ देते हैं हम लोग का गली। देखिए ना,
ये दीदी बता रहे हैं कि मुख्यमंत्री का चेहरा हेमंत सोरेन का चाहिए। आपको लगता है?
कोई भी जीते लेकिन काम होना चाहिए, जमीनी काम होना चाहिए।
देखिए अभी है चुनाव को लेकर बीजेपी के हेमंत, जो Babulal Marandi जी आए हैं, हेमंत सोरेन वर्तमान में हैं, तो ये दो मुख्यमंत्री का चेहरा सामने में, आपको क्या लगता है?
हमें लगता है कि हेमंत सोरेन जी ही जीतेंगे, लेकिन काम करना चाहिए, हाँ,
काम करेंगे।
करना चाहिए, जमीनी काम दिखना चाहिए।
जमीनी काम दिखना चाहिए। हाँ, जैसे गली मोहल्ला में कोई भी
बोले
गली मोहल्ला में विशेष ध्यान देना चाहिए, गली मोहल्ला में।
काम नहीं होता है। हाँ।
आप क्या कहेंगे दीदी? बोले कि आप यहीं रहती हैं,
यहीं रहते हैं हम भी।
तो क्या विकास हुआ है पांच सालों में?
नहीं, विकास तो नहीं हुआ है, नहीं हुआ है।
विकास नहीं हुआ है। जब विकास नहीं हुआ है, क्या चाहती हैं? जो पतली, जो हम देख रहे हैं कि दुबली पतली सड़क है, सड़क को चौड़ी होनी चाहिए, लेकिन सड़क तो काफी संकरी सड़क है, हैं?
अब अंदर तो सड़क चौड़ा नहीं होगा, काहे कि कोई अपना जमीन नहीं हटाएगा।
हटाएगा, बात सही है। तो विकास में क्या बोलते हैं, क्या विकास नहीं हुआ है? अभी तो मुख्यमंत्री जो मैया सम्मान योजना है, एक हजार का जो राशि आ रही है,
अब उसमें तो हम शामिल नहीं हैं, इसलिए हम नहीं कुछ बोल सकते हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
पुष्पा मीन्स।
पुष्पा मिंज जी हैं, बता रही हैं कि उसमें हम शामिल नहीं हैं। क्यों आपने खाता नहीं खुलवाया?
नहीं।
खाता नहीं खुलवाया। देखिए यहाँ पर देखिए क्या बातें हो रही है, जरा बात बता दीजिए। कुछ अच्छा बात कर रहे थे।
हाँ, जमील अख्तर नाम है मेरा। ये साहब बोल रहे हैं कि अंग्रेजी मत बोलिए, तो I am a qualified, तो I like Hemant Soren because one thousand every ladies को दे रहे हैं, तो और भी आगे आशा करते हैं कि वो मुख्यमंत्री बने और महिलाओं को और भी लाभ दें।
हाँ हाँ, तो अगर अंग्रेजी अच्छी बोलते हैं तो बोलिए। हाँ हाँ, हम्म हम्म। जमील भाई बता रहे हैं कि एक हजार रुपए जो मुख्यमंत्री महिलाओं को दे रहे हैं उससे शायद मजबूती बढ़ी है महिलाओं की।
जी, मजबूती बढ़ी है और हम उसी को वोट देना चाहेंगे, हेमंत सोरेन को फिर से लाना चाहेंगे।
हम्म। अच्छा अच्छा, ये बताएं कि एक जो है आप लोग, आपका भी खाता खुल गया है?
जी खुल गया है।
खुल गया है, पैसा आ रहा है,
हम्म, जी आ रहे हैं, हर महीना आता है।
हर महीना आता है।
जी
तो लगता है कि चेहरा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का होना चाहिए।
हाँ, इन्हीं का होना चाहिए और आगे भी इन्हीं का रहेगा।
हाँ हाँ,
अभी हम लोग मशीन का भी भरे हैं, इसमें भी चाह रहे हैं कि हेमंत सोरेन ही
हम्म।
मशीन दें।
करे, मशीन दे।
क्या बात है। देखिए हर व्यक्ति हर चेहरा अलग अलग मूड और मिजाज को बताता है। बोल रहे हैं कि दीदी एक चर्चा है संथाल में बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा, जान रही हैं? हैं?
जी, जान रहे हैं, जान रहे हैं।
जान रहे हैं कि जो वहां पर बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा बीजेपी उठा रही है कि आदिवासियों का अस्तित्व खतरे में, कितना भरोसा करती हैं, क्या है मामला?
जाके तो हम लोग नहीं देखे हैं, लेकिन जो पेपर में आता है वही जानते हैं कि एक्चुअली में आदिवासी लड़कियों को वो लोग कन्वर्ट करके अपना मतलब कन्वर्ट करवा रहे हैं। और वैसे में हम लोग का लोगों रांची में भी आते हैं, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है रांची में।
ऐसे मामले तो रांची में भी आते हैं। हम्म
उधर तो सीधे डायरेक्ट उधर आ करके उधर बस भी जा रहे हैं लोग, हाँ, घर दरवाज़ा सब बसा भी ले रहे हैं।
हम्म
वैसा यहाँ नहीं है, हाँ, बहुत कम है यहाँ, गिने चुने मिल, मिलेगा।
हम्म। तो क्या उससे तो उससे क्या लगता है कि आदिवासियों का अस्तित्व संकट में है?
हाँ, संकट में तो है।
हम्म।
हाँ,
लेकिन सरकार तो कह रही है कि यहाँ ऐसा कोई मामला नहीं है।
देखिए, <laughs> कहना और करना में बहुत फर्क होता है।
तो क्या जब वहाँ के आदिवासियों को दर्द होता है, संथाली महिलाओं को दर्द होता है, तो रांची में रहने वाली महिलाओं को दर्द होता है या नहीं?
क्यों नहीं होगा, बिल्कुल होगा। हम लोग का घट रहा है हम लोग का जनसंख्या। हाँ, अगर उधर चली जाती है तो उन लोग का बढ़ रहा है, हम लोग का घट रहा है।
आदिवासी महिलाएं चिंतित हैं अपने वजूद को लेकर, अपने अस्तित्व को लेकर, अपनी जनसंख्या को लेकर। दीदी क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम मनोरमा भगत है।
तो मनोरमा दीदी ये बताइए कि ये बता रही हैं कि संथाल में जो आदिवासियों का जो घुसपैठ का मुद्दा है, कितनी जानकारी है?
जानकारी तो है पेपर के माध्यम से, सब जानते हैं कि उधर से आ रहे हैं, घुस रहे हैं अपने इलाके में और महिलाओं से शादी कर रहे हैं और इधर के ही बाशिंदा हो जा रहे हैं, वही प्रॉब्लम है।
हम्म अच्छा, ये बताते हैं कि अभी जो सरकार काम कर रही है, हेमंत सोरेन की सरकार एक हजार रुपए की राशि भी दे रही है।
दीजिएगा, बोलेंगे निकल जाए इधर।
हाँ एकदम पहले क्या, बोलिए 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 जमील भाई। हाँ बोलिए बोलिए।
हाँ जोहार। हेमंत सोरेन को लाएंगे, हेमंत सोरेन जिंदाबाद, जय जय झारखंड।
बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक। ये बता रहे हैं कि ये जो अभी बात आ रही है सामने में कि जो वहाँ पर जो अभी मुख्यमंत्री का चेहरा भी है, सरकार भी काम कर रही है, तो ऐसी स्थिति में क्या लगता है कौन सी सरकार, अभी हेमंत सोरेन की सरकार काम कर रही है, क्या विकास हुआ यहाँ?
हाँ, कुछ तो विकास दिख रहा है, अभी रोड वगैरह बना हुआ है, अभी हम लोग का सरना स्थल में भी भवन उन्हीं के द्वारा बनाया गया है, लेकिन हाँ बस्ती का विकास नहीं हुआ है। जैसे ये खंभा हो गया, हम लोग महुआ माझी को कितना दिन में चार पाँच मतलब जब आई थी ना उस समय सांसद बनने से पहले एप्लीकेशन दिए थे कि कम से कम ये पोल वगैरह बन जाना चाहिए, पोल लग जाना चाहिए नया। तो मैडम बोली ठीक है, हम इलेक्ट्रिसिटी में बात करते हैं इंजीनियर से और यहाँ खंभा लगवा देते हैं, लेकिन अभी तक खंभा नहीं लगवाई है वो भी।
देखिए, खंबा नहीं लगा है, वादों का क्या, वादे तो आते हैं, वादे जाते हैं, वादे जमीन पर भी उतरते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन बता दें कि जो सीरम टोली का इलाका है, ये सीरम टोली के बारे में कहा जाता है कि जब जब सरहुल आता है तो पूरे समाज के अखड़ा के जो झंडे होते हैं इसी सरना स्थल पर, यहाँ पर जो कहें कि यहाँ पर जो सरहुल में जो आपको सीरम टोली है वहीं आते हैं। कहा जाता है कि अगर पूरे राज्य भर में जो आदिवासियों की दिल की धड़कन वाला कोई जगह है तो राजधानी रांची का सीरम टोली है। लोग बहुत पवित्र जगह मानते हैं और हम आदिवासी समाज से ये बात कर रहे थे, सरकार को लेकर बात कर रहे थे, मुख्यमंत्री के चेहरे की बात कर रहे थे। तमाम लोग बता रहे हैं थोड़ा है लेकिन बहुत कुछ बाकी है। संजय कुमार सिन्हा, न्यूज़ 18, रांची।